एक बहुत बड़ी जानकारी आई है और आपसे मैं वो शेयर करने आया हूं। वो जानकारी है, क्या चाइना ने ये सब डिस्कस किया था, क्या चाइना ने ये सब प्लान किया था? और ये जानकारी आई है बहुत बड़े-बड़े अखबार में कल ऑस्ट्रेलिया से, उसके बाद द सन में, और ये डॉक्यूमेंट्स हैं यूएस के, कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो यूएस ने चाइना से प्राप्त किए। कैसे वो प्राप्त करते हैं आप समझ सकते हैं। तो ये आपसे डिस्कस करने आया हूं। अगर आप पहली बार ही देख रहे हैं तो Subscribe कर लीजिए और बेल आइकॉन दबा लीजिए। ये हिंदी में है, हिंदी में दिन में एक दो करता हूं जो इंपॉर्टेंट लगता है, और दूसरा इंग्लिश है, वहां पे भी आप कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। तो क्या जानकारी आई है और आपके लिए जानना क्यों जरूरी है। दो हज़ार पंद्रह के अंदर चाइना के साइंटिस्ट्स ने ये डिस्कस किया कि क्या सार्स, कोविड ऐसे वायरसेस एक बायोलॉजिकल हथियार की तरह इस्तेमाल किए जा सकते हैं। उन्होंने कहा उसके अंदर कि अगला जो विश्व युद्ध, जो ये दो ऐसे देश हैं जो विश्व युद्ध की तैयारियां करते रहते हैं वर्ल्ड वॉर थ्री की, क्या वो ऐसे वायरसेस से लड़ा जाएगा? ये डॉक्यूमेंट्स सबसे पहले आए द ऑस्ट्रेलियन में, उसके बाद द सन न्यूज़पेपर में पब्लिश हुए हैं, और ये कहते हैं यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने ये डॉक्यूमेंट्स ऑब्टेन करे हैं। इसमें मिलिट्री साइंटिस्ट भी थे और चाइना के जो पब्लिक हेल्थ ऑफिशियल्स थे। पब्लिक हेल्थ ऑफिशियल्स क्यों? कि क्या इंपैक्ट होगा, वो पब्लिक पे हो रहा है ना इंपैक्ट, वो थे। और उन्होंने ये मिल के डिस्कशन किया थी, पेपर बनाए थे और ये कहा था कि दुश्मन का सारा मेडिकल सिस्टम कोलैप्स कर जाए। भारत में तो कोलैप्स कर ही रहा है, बीच में यूएस में भी बहुत प्रॉब्लम आई थी, बीच में यूरोप की भी प्रॉब्लम आई थी। तो ये जो पेपर है इसने ये भी डिस्कस किया कि दो हज़ार तीन में एक वेव आई थी, बहुत छोटी थी, इतने विश्व में नहीं फैली थी, कि उसके बारे में भी डिस्कस किया, क्या वो मैन मेड है, क्या वो कैसे है। तो ये जो जानकारी आ रही है जिसपे वो लोग डिस्कशंस कर रहे थे, टॉक कर रहे थे, बात कर रहे थे, क्या ये bio है, क्या ये एक सोची समझी साजिश है, और क्या वर्ल्ड, वर्ल्ड जाग के इस पे एक्शन लेगा, क्या वर्ल्ड इसको प्रिवेंट करेगा? अब तो ये सारी बातें भी सोचने वाली बातें हैं।